इस चैप्टर में हम ENERGY CONSUMPTION पर चर्चा करने जा रहे हैं। यह टॉपिक हम इसलिए चुन रहे हैं क्योंकि पिछले जो टॉपिक हमने लिए, जिसमें हमने ये देखा कि कैसे प्लांट जो है वो मिनरल्स का, वाटर का एब्जॉर्प्शन करते हैं और कैसे जो फोटो एसिमिलेट होते हैं वो प्लांट्स में जो लीव्स से अदर नीडेड प्लांट्स पार्ट्स जो होते हैं वहाँ तक ट्रांसपोर्टेशन होता है। तो हमने दोनों जो प्रोसेस है वो हमने अच्छी तरह से माई हाइपोथेसिस हमने इसको अध्ययन किया। अब हम अगला जो पार्ट है जो सबसे इंपॉर्टेंट, जिसमें हम फोटोसिंथेसिस जिसे हम कह रहे हैं, हम उसमें आगे बढ़ रहे हैं। तो फोटोसिंथेसिस की स्टडी करने से पहले हम ये देखना चाह रहे हैं कि पूरी अर्थ पर जो लिविंग ऑर्गेनिज्म है ये किस प्रकार ये भोजन का निर्माण करते हैं, जिसमें प्लांट्स जो है वही क्यों करते हैं, और प्लांट्स से और फिर एनिमल का आपस में एनर्जी के बेस पे इनका आपस में क्या रिलेशन है, और ये एनर्जी का कंजप्शन जो है वो किस लेवल पे हो रहा है, कैसे हो रहा है, है और क्यों हो रहा है, और एनर्जी में हम किसको काउंट करते हैं। ठीक है, क्योंकि अल्टीमेट जो सोर्स है लाइट का वो सन है, सूर्य है। तो सूर्य से जो एनर्जी हमें मिलती है उसी एनर्जी के बेसिस पे पूरी लाइफ जो है वो टिकी हुई है, वो सर्वाइव करते हैं सारे ऑर्गेनिज्म। तो हम यहाँ यह चर्चा करने चाह रहे हैं क्योंकि इसमें हम एक एनिमेटेड वीडियो के सहायता से भी हम ये देखेंगे कि एनर्जी का रिलेशन जो है वो ऑर्गेनिज्म से कैसे है। तो सोर्स ऑफ एनर्जी जहाँ हम बात कर रहे थे कि अल्टीमेट सोर्स ऑफ एनर्जी जो है वो सूर्य है, और ये हम अच्छी तरह से जानते हैं कि प्लांट्स में फोटोसिंथेसिस करने की कैपेसिटी होती है। इसका मतलब ये है कि ये प्लांट्स एनर्जी को कन्वर्ट करने की क्षमता भी रखते हैं। एनर्जी को कन्वर्ट कर रहे हैं, इसका मतलब यह है कि ये लाइट एनर्जी को ये केमिकल एनर्जी में कन्वर्ट कर रहे हैं ड्यूरिंग फोटोसिंथेसिस या प्रकाश संश्लेषण के द्वारा। अब यहां हम डायग्राम में ये एक, एक सिंपल सा डायग्राम है जिसमें ये बता रखा है कि लाइट एनर्जी के रूप में सूर्य से जो लाइट आती है इस लाइट का प्लांट्स यूज करते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड और दूसरे इसमें वाटर जो है वो रूट्स के द्वारा एब्जॉर्ब करके ये प्लांट्स भोजन बनाते हैं, और इस भोजन बनाते हैं, भोजन बनता है ग्लूकोज के रूप में, और साथ ही ये ऑक्सीजन भी वायुमंडल में निकालने का काम करते हैं, ऑक्सीजन भी उत्पन्न करते हैं। तो बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है ये जो हम आगे डिस्कस करना जा रहे हैं। तो यहाँ हम केमिकल एनर्जी जो बनती है, ये जो लाइट एनर्जी कन्वर्ट हुई है केमिकल एनर्जी में, और ये केमिकल एनर्जी किस फॉर्म में है? एटीपी और एनएडीपीएच फॉर्म में। तो एटीपी और एनएडीपीएच फॉर्म में ये केमिकल एनर्जी बनती है और यही एनर्जी जो है वो आगे जाकर के भोज्य पदार्थों का निर्माण करती है। अब हम फोटोसिंथेसिस में हम आगे डिटेल पढ़ेंगे, लेकिन उससे पहले हम ओवरऑल ये हम देखना चाह रहे हैं कि फोटोसिंथेसिस को दो मेन रिएक्शन में बांटा गया है। इसमें दो मेन रिएक्शन होती है, एक तो लाइट रिएक्शन और दूसरी होती है डार्क रिएक्शन। लाइट रिएक्शन जो होती है इस ये एक ऑक्सीडेशन रिएक्शन है और जो डार्क रिएक्शन होती है वो एक रिडक्शन रिएक्शन है। ऑक्सीडेशन रिएक्शन है, इसका मतलब ऑक्सीडेशन किसका हो रहा है? जल का हो रहा है, वाटर का हो रहा है। वाटर टूटता है और उस वाटर से इलेक्ट्रॉन एंड प्रोटॉन निकलते हैं, साथ में ही ऑक्सीजन इवोल्व होती है। तो यहाँ पर जो लाइट कैप्चर होती है वो फोटोन के रूप में होती है, ठीक है। और ये प्लांट और जो कुछ एल्गी होती है वो जो है फोटोसिंथेसिस करने का काम करती है, इस लाइट को कैप्चर करके ऑक्सीजन भी इवोल्व करती है और साथ में एटीपी और एनएडीपीएच के रूप में केमिकल एनर्जी प्रोड्यूस करती है। ये हम देख चुके हैं कि ये एक ऑक्सीडेशन रिएक्शन है और इस पूरी लाइट रिएक्शन में सबसे इंपॉर्टेंट जो रोल अदा करते हैं कि इस लाइट को कैप्चर करने का काम करते हैं, वो कुछ कॉम्प्लेक्सेस करते हैं, उसे कहते हैं लाइट हार्वेस्टिंग कॉम्प्लेक्स। फोटोसिस्टम दो होते हैं, आगे भी हम पढ़ेंगे, फोटोसिस्टम फर्स्ट और फोटोसिस्टम सेकंड। और ये फोटोसिस्टम जो है पिगमेंट मॉलिक्यूल से मिलकर के बने होते हैं। इनके सेंटर में रिएक्शन सेंटर होता है जो कि क्लोरोफिल के मॉलिक्यूल से मिलकर बना होता है। टू से लेके सिक्स मॉलिक्यूल जो है वो उपस्थित होते हैं। और यही रिएक्शन सेंटर, रिएक्शन सेंटर किसे कहते हैं? रिएक्शन सेंटर वही सेंटर होता है जहां पर लाइट एनर्जी केमिकल एनर्जी में कन्वर्ट होती है। और यहां तक लाइट पहुंचाने का काम, लाइट को अवशोषित करना और पहुंचाने का काम जो है वो एंटीना कॉम्प्लेक्स के द्वारा होता है। और ये जो बनता है जिसमें पिगमेंट्स देन प्रोटीन्स मिल करके बनाते हैं, जिसे हम लाइट हार्वेस्टिंग कॉम्प्लेक्स कहते हैं। और फोटोसिस्टम फर्स्ट का अपना कॉम्प्लेक्स अलग होता है जिसे लाइट हार्वेस्टिंग कॉम्प्लेक्स फर्स्ट कहते हैं, और फोटोसिस्टम सेकंड जो होता है उसका कॉम्प्लेक्स जो होता है लाइट हार्वेस्टिंग कॉम्प्लेक्स सेकंड अलग होता है। तो यहाँ हम डायग्राम में देख रहे हैं कि यहाँ पर जो सनलाइट जो होती है वो सनलाइट जो है सेल प्लांट्स के में सेल्स के अंदर पेनिट्रेट करती हुई क्लोरोप्लास्ट में पहुंचती है। क्लोरोप्लास्ट में हम जानते हैं कि यहाँ पर थाइलेकोइड होती है और थाइलेकोइड की मेम्ब्रेन जो होती है उसकी इनर साइड में, ल्यूमन साइड में ऑक्सीडेशन की रिएक्शन फोटोसिस्टम सेकंड पे होती है। यहाँ पर वाटर प्रोड्यूस होता है और यहीं पे इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन के द्वारा फिर यहाँ पे एटीपी का निर्माण भी होता है और जो यहाँ पे एनएडीपीएच का निर्माण भी होता है। और ये कैसे होता है इसको हम आगे की प्रोसेस में देखेंगे, साइक्लिक नॉन साइक्लिक, ये जो फोटोफॉस्फोराइलेशन होता है इसके बारे में। तो साथ में यहाँ पर ऑक्सीजन भी इवोल्व हो रही है और वाटर जो है वो इसमें यूज होता है। तो अब ये प्रोसेस जो है ये लाइट रिएक्शन के बारे में बताता है कि प्रकाश संश्लेषण की पहली जो स्टेज होती है जिसमें लाइट एनर्जी को अवशोषित कर, प्रकाशीय ऊर्जा को अवशोषित कर उसको केमिकल एनर्जी के में कन्वर्ट किया जाता है, और ये केमिकल एनर्जी है एटीपी और एनएडीपीएच के रूप में। अब दूसरा जो पार्ट है फोटोसिंथेसिस का मोस्ट इंपोर्टेंट, वो है डार्क रिएक्शन। और डार्क रिएक्शन जो है उसमें क्या होता है, वो है एक रिडक्शन रिएक्शन, जो हम पहले चर्चा कर चुके हैं। रिडक्शन में रिड्यूस क्या होता है, रिडक्शन किसका होता है, यहाँ पर कार्बन डाइऑक्साइड रिड्यूस होती है और ये कार्बन डाइऑक्साइड जो है वो शुगर में कन्वर्ट हो जाती है, ठीक है। अब कार्बन डाइऑक्साइड का शुगर में, या जिसे हम ग्लूकोज कह रहे हैं, ये इसमें कन्वर्ट होना डार्क में, तो डार्क का मतलब ये कतई नहीं है कि रात्रि में होता है। डार्क जो है ऑपोजिट नाम दिया गया है लाइट रिएक्शन का, और डार्क ऑपोजिट नाम दिया है इसका मतलब यह है कि ये लाइट में प्रोसेस होती है, यानी दिन में होती है, इसलिए इसमें लाइट यहां भी आवश्यक है, क्योंकि बिना लाइट के ये डार्क रिएक्शन नहीं हो सकती, क्योंकि लाइट आएगी तभी ही यहां पर जो सबसे अबंडेंट है इस अर्थ पर सबसे ज्यादा मात्रा में पाया जाने वाला प्रोटीन, जिसे हम आरयूबीपी रुबिस्को एंजाइम कहते हैं, वो रुबिस्को एंजाइम इसी लाइट की वजह से ही एक्टिवेट होगा, उसके बगैर ये रिएक्शन नहीं हो सकती। तो ऑपोजिट नाम जो है वो दिया गया है, ये एक रिडक्शन रिएक्शन है और यहां पर कार्बन डाइऑक्साइड जो है वो रिड्यूस होती है शुगर में। और ये रिएक्शन होती कहां है, ये रिएक्शन होती है क्लोरोप्लास्ट के स्ट्रोमा में, ठीक है। तो जितने भी हेटेरोट्रॉफ्स होते हैं वो सारे इसके ऊपर डिपेंड होते हैं। यहां हम डायग्राम में देख सकते हैं कि जो डार्क रिएक्शन, लाइट रिएक्शन के बारे में हम पढ़ चुके हैं, ये पूरी लाइट रिएक्शन थी। और डार्क रिएक्शन जो हम यहाँ देख रहे हैं, इस डार्क रिएक्शन में हम यहाँ देख रहे हैं कि कार्बन डाइऑक्साइड जो है वो रिड्यूस होती है। तो अब क्वेश्चन ये है कि कार्बन डाइऑक्साइड का रिडक्शन होना, इसका लाइट रिएक्शन से रिलेशन क्या है? लाइट रिएक्शन से रिलेशन इसका सीधा सीधा है, क्योंकि लाइट रिएक्शन में लाइट एनर्जी कन्वर्ट हुई है केमिकल एनर्जी में, यानी कि एटीपी और एनएडीपीएच बने हैं, और यही केमिकल एनर्जी, यही केमिकल एनर्जी इस कार्बन डाइऑक्साइड को रिड्यूस करने में, इसके अपचयन में काम आती है, और ये केल्विन साइकिल के दौरान ये इसका अपचयन होता है और ये एनर्जी इसमें इसको शुगर में कन्वर्ट करती है। तो ये बड़ा दोनों जो रिएक्शन है, ऑक्सीडेशन रिएक्शन और रिडक्शन रिएक्शन, ये फोटोसिंथेसिस को हम कह सकते हैं, हम यही कहते हैं कि ये एक रिडॉक्स रिएक्शन है जिसमें ऑक्सीडेशन भी होता है और रिडक्शन भी होता है।
दोनों में से एक रिएक्शन नहीं होती है, यानी फोटोसिंथेसिस कंप्लीट नहीं होता है। तो यहाँ पर इसमें हम ये डार्क रिएक्शन को हमने देखा। तो अब फोटोसिंथेसिस जो है उसमें जितने भी हेटेरोट्रोफ्स होते हैं, ऑटोट्रोफ्स में ये आगे जो खुद अपना भोजन बनाते हैं, चाहे वो प्लांट्स हो चाहे बैक्टीरिया हो, बैक्टीरिया भी फोटोसिंथेटिक बैक्टीरिया होते हैं, वो अपना खुद का भोजन बनाते हैं। तो हम प्लांट्स में भी हम बात कर रहे हैं कि फोटोसिंथेसिस के ऊपर ही अधिकतर जो है जो जो भोजन बनता है उसमें सारे हेटेरोट्रोफ्स इसी पे डिपेंड करते हैं। तो यहाँ जो कंजप्शन, हेटेरोट्रोफिक कंजप्शन जो है उसका मतलब ये है कि जितनी भी शुगर जो है जो बनी है प्लांट्स खुद की ग्रोथ में, खुद के डेवलपमेंट के लिए, खुद के द्वारा बनाए हुए भोजन को तो काम में लेता ही है, खुद ग्रोथ करता है, साथ ही साथ ये प्लांट्स जो है ये फोटोसिंथेसिस द्वारा बनाए गए भोजन को अदर एनिमल्स को, प्लांट्स के अदर पार्ट को, सबको ये उपलब्ध करवाते हैं। तो उससे ये उपलब्ध जो होता है कराते हैं, ये शुगर के फॉर्म में करवाते हैं। तो अब ये जो शुगर है या ये जो कार्बोहाइड्रेट है जिसका कंजप्शन हेटेरोट्रोफ्स करते हैं, तो ये फिर इसको कंज्यूम करके किस फॉर्म में कन्वर्ट करते हैं ये हम देखना चाह रहे हैं। तो ये शुगर जो है ये कंप्लीटली कार्बन डाइऑक्साइड में कन्वर्ट होते हैं, ठीक है, और ये कन्वर्ट होकर के ये एटीपी का निर्माण करते हैं, ठीक है। तो यहां पर भी एनर्जी मॉलिक्यूल आ रहा है, ये बड़ा इंपॉर्टेंट चीज है। तो अल्टीमेटली कोई भी रिएक्शन हो रही है, चाहे वो सिंथेटिक रिएक्शन हो चाहे वो रिडक्शन रिएक्शन हो, ये दोनों सिंथेटिक या कैटाबॉलिक रिएक्शन हो, ये सारी रिएक्शन में अल्टीमेटली एनर्जी मॉलिक्यूल इन्वॉल्व होते हैं और ये एनर्जी मॉलिक्यूल एटीपी के रूप में है। और हम जानते हैं कि एटीपी जो है वो एक इंस्टेंटली हाई एनर्जी कंपाउंड है, हाई एनर्जी मॉलिक्यूल है, और ये मॉलिक्यूल अनस्टेबल मॉलिक्यूल है। बॉडी में ये तभी बनता है जब ये रिक्वायर्ड, इसकी रिक्वायरमेंट होती है। ये सोचिए कि मार्केट में हमें ग्लूकोज अवेलेबल होता है, तो ग्लूकोज जो है वो सबसे सिंपलेस्ट शुगर है और तुरंत ये ऑक्सीडाइज होता है, ये ऑक्सीडाइज होकर के एटीपी उपलब्ध कराता है। यदि ये मार्केट में ग्लूकोज मिलता है, यदि एटीपी स्टेबल होता तो ये एटीपी भी हमें मार्केट में अवेलेबल होता। तो ये हमें ग्लूकोज मिलता है तो ग्लूकोज तो ग्लाइकोलाइसिस प्रोसेस के थ्रू निकलता है, फिर टीसीए साइकिल होता है तब जाकर के एटीपी मिलता है। तो यहाँ पर एटीपी यदि मार्केट में डायरेक्ट मिल जाता तो, तो कुछ करने की जरूरत ही नहीं थी, एटीपी तुरंत ही लिया और तुरंत एनर्जाइज हो गए अपन, सीधे ही डायरेक्ट ही। वो ग्लाइकोलाइसिस की ये प्रोसेस डिग्रेडेशन की ये भी होने की जरूरत नहीं थी। तो यहाँ पर एटीपी अनस्टेबल मॉलिक्यूल है इसलिए तुरंत बनता है। तो शुगर जो है वो कन्वर्ट होती है और यहाँ एटीपी बनता है। दो प्रोसेस इसमें है, ग्लाइकोलाइसिस जो कि साइटोप्लाज्म में होता है और टीसीए साइकिल जो है जो कि माइटोकॉन्ड्रिया के मैट्रिक्स में ये साइकिल चलता है, और ये पूरी प्रोसेस जो है जिसमें रेस्पिरेशन कहलाता है।
तो अब हम इस डायग्राम से देख सकते हैं कि यहाँ पर जो ग्लूकोज मॉलिक्यूल जो है वो सबसे पहले कन्वर्ट होगा ग्लाइकोलाइसिस के थ्रू साइटोप्लाज्म में पायरुविक एसिड में, और इसमें भी एटीपी मॉलिक्यूल बनते हैं, ठीक है। और यही पायरुविक एसिड एंटर कर जाता है माइटोकॉन्ड्रिया में क्रेब्स साइकिल में, और ये क्रेब्स साइकिल जो है अब उस पूरे जो तीन कार्बन के पायरुविक एसिड को कन्वर्ट करेगा, कंप्लीटली कार्बन डाइऑक्साइड में कन्वर्ट कर देगा, और इससे जो केमिकल एनर्जी बनेगी ये केमिकल एनर्जी ईटीसी के द्वारा लास्ट में अल्टीमेटली एटीपी के मॉलिक्यूल्स क्रिएट करता है, उसमें जल का भी ये उत्पादन करते हैं, और यहाँ पर जो है ऑक्सीजन काम में आती है। तो अब हम ये देखते हैं कि हेटेरोट्रोफ्स जो होते हैं प्लांट्स के द्वारा बनाई हुई शुगर को ये रिड्यूस करने, इसको ऑक्सीडाइज करने में काम में लेते हैं। अब हम एक इसमें वीडियो देखेंगे और इस वीडियो की सहायता से हम ये समझेंगे कि कैसे जो है ये ENERGY CONSUMPTION जो है वो इसको दर्शाया गया है, जिसको हम आसानी से समझ सकते हैं।
All biological organisms, like the flowering plant and honeybee you see here, are interrelated through the resources they exchange during their life cycles. These resources include carbon, oxygen, and organic molecules, all of which fuel the production of the energy molecules required for the many essential biochemical pathways that power biological
यहाँ पर जो एटीपी एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट जो एनर्जी मॉलिक्यूल बताया गया है, ये एटीपी का बताया गया कि ये एनर्जी मॉलिक्यूल से कौन-कौन सी रिएक्शन जुड़ी हुई है, कौन-कौन सी रिएक्शन इस पर डिपेंड होती है, जिसमें हम देख रहे हैं, देखो ट्रांसक्रिप्शन भी है, ट्रांसक्रिप्शन रेगुलेशन भी है, ट्रांसलेशन भी है, माइटोसिस, सिग्नलिंग, सारी प्रोसेस जो है वो इस एनर्जी मॉलिक्यूल के ऊपर डिपेंड करती है, चाहे वो एनिमल हो चाहे वो प्लांट हो।
growth and development. Here we will explore how these life cycles are connected. Plants use sunlight, water, and carbon dioxide to produce sugars and oxygen.
ये फोटोसिंथेसिस रिएक्शन प्लांट्स जिसमें सनलाइट, कार्बन डाइऑक्साइड, वाटर को यूज करके oxygen and glucose.
The oxygen is released into the atmosphere, while the sugars are used by plants to make ATP. When an animal consumes a plant, sugars from the plant and oxygen from the air are converted to carbon dioxide and water. During this conversion, ATP
यहाँ एनिमल है जो उसी जो प्लांट के द्वारा बनाई हुई शुगर को, ऑक्सीजन को कंज्यूम करके ये वाटर और कार्बन डाइऑक्साइड में कन्वर्ट करता है, then ATP create करता है, जनरेट करता
is made. ATP is a critical energy molecule for both plants and animals. It drives many biochemical reactions within all organisms. The carbon dioxide that animals produce during aerobic respiration can then be used by plants during photosynthesis to make more sugars. Let's look at this more specifically. In photosynthesis, sunlight, carbon dioxide, and water are used by plants in the light and dark reactions to make oxygen and sugars.
है।
During the light reactions, sunlight and water are used to make molecular oxygen, ATP, and NADPH. The oxygen is a component of the air animals breathe. ATP and NADPH are important energy molecules. During the dark reactions, the ATP and NADPH made in the light reactions are used to fix carbon dioxide into sugars. The overall equation that represents the photosynthesis process is carbon dioxide plus water gives a simple sugar such as glucose 6-phosphate plus oxygen. The water molecules seen in this equation are consumed in the light reactions to yield oxygen. The carbon dioxide molecules are used in the dark reactions
यहाँ पर फोटोसिंथेसिस की इक्वेशन को ओवरऑल बताया गया है और इसमें हम देख सकते हैं कि वाटर जो है वो ऑक्सीडाइज होकर के लाइट रिएक्शन में ऑक्सीजन का निर्माण करता है और कार्बन डाइऑक्साइड जो है डार्क रिएक्शन में ये ग्लूकोज, ग्लूकोज का निर्माण करता
to yield sugar. Importantly, during the light reactions, the light energy from the sun is converted into chemical energy in the form of ATP and NADPH. Equally important, the dark reactions incorporate carbon into organic molecules such as sugars. The sugar and oxygen molecules that plants produce during these reactions are available to the plant and animals alike for energy production. However, animals are equally important in this relationship. Plant material consumed by animals is converted into sugars, fats, and amino acids. This conversion results in the production of energy and carbon dioxide through a process known as aerobic respiration. Aerobic respiration involves several stages that result in ATP production. The general equation for aerobic respiration is sugar plus oxygen gives carbon dioxide plus water plus ATP.
है। ये रेस्पिरेशन की रिएक्शन है जिसमें जस्ट फोटोसिंथेसिस की एक रिवर्स रिएक्शन के रूप में हमें दिखाई देती है, जिसमें शुगर ऑक्सीजन मिलकर के ये ऑक्सीडाइज होता है completely carbon dioxide and water में, साथ में एटीपी का, एटीपी को जनरेट करता है।
Glycolysis is the first stage of aerobic respiration. During glycolysis, sugars are broken down and ATP and pyruvate are produced. Glycolysis also generates critical electron
ये ग्लाइकोलाइसिस की प्रोसेस है जिसमें ग्लूकोज जो है वो कंप्लीटली लास्ट में कन्वर्ट होता है पायरुविक एसिड में, साथ में एटीपी और एनएडीपीएच एनर्जी मॉलिक्यूल के रूप में प्रोड्यूस होते हैं।
carriers. Pyruvate is then modified during pyruvate oxidation and the citric acid cycle to generate carbon dioxide. During these steps, more electron carriers and ATP
ये पायरुविक एसिड जो ग्लाइकोलाइसिस से तीन कार्बन का होता है, ये जो प्रोड्यूस होता है ये मूव कर जाता है सिट्रिक एसिड साइकिल में, जिसे हम क्रेब्स साइकिल कहते हैं। क्योंकि ग्लूकोज छह कार्बन का है तो पायरुविक एसिड के दो मॉलिक्यूल बनते हैं, तीन तीन कार्बन के दो मॉलिक्यूल बनते हैं, एक मॉलिक्यूल से एक साइकिल चलता है सिट्रिक एसिड साइकिल। तो इस प्रकार जो है वो एनर्जी मॉलिक्यूल जो बन रहे हैं वो टोटल की संख्या जो है यहाँ पर दर्शाई गई।
are produced. The electrons from these carriers are passed through a series of complexes known as the electron
यही एनर्जी मॉलिक्यूल अब ट्रांस जहाँ मूव कर जाते हैं कहाँ गए, ईटीसी में, इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन के अंदर, और वहाँ जाकर के ये
transport chain. During the final step of electron transport, oxygen accepts electrons and protons to make water. A proton gradient is generated during electron transfer and water production. This gradient drives the production of additional ATP. The carbon
और उस हम एनर्जी मॉलिक्यूल की बात कर रहे थे तो वो F A D S two और N A D P S two ये मूव करते हैं ईटीसी में, और ईटीसी में प्रोटॉन ग्रेडियंट के थ्रू ये एटीपेस एंजाइम की सहायता से वहाँ एटीपी का सिंथेसिस करते हैं।
dioxide that plants use to make sugars during photosynthesis comes from sugar breakdown during aerobic respiration.
ये दोनों reaction photosynthesis और रेस्पिरेशन एक दूसरे की Opposite reaction.
The ATP generated through aerobic respiration is essential for many of the biochemical reactions in cells. This general overview of the important connections between the plant and animal worlds shows
ये एक ओवरऑल यदि हम देखते हैं कि यहाँ हेटेरोट्रॉफ्स जो होते हैं, जो एनिमल्स होते हैं, ये कार्बन डाइऑक्साइड प्रोवाइड कराते हैं प्लांट्स को, और प्लांट्स इसी कार्बन डाइऑक्साइड का यूज करके ये ऑक्सीजन को इवॉल्व करते हैं। तो ये साइकिल जो है ये चलता रहता है। साथ ही ये शुगर भी बनाते हैं, वही शुगर जो है वो यहाँ पर एनिमल्स यूज करते हैं, then energy का प्रोडक्शन करते हैं।
that biochemical reactions are part of an interrelated series of events crucial to the success of life on Earth.
तो ये आज का जो पूरा टॉपिक जो था वो हमारे एनर्जी के बेस पर था। क्योंकि फोटोसिंथेसिस की अगली सीरीज जो है, अगले लेक्चर जो है वो स्टार्ट होंगे। काफ़ी लंबा चैप्टर है, हम अलग-अलग लाइट रिएक्शन को अलग देखेंगे, डार्क रिएक्शन को अलग देखेंगे, उसके ईटीसी को अलग देखेंगे, ऐसे ही रेस्पिरेशन चलेगा। तो ओवरऑल हमको ये समझना जरूरी था कि ये सारी प्रोसेस जो है, चाहे वो फोटोसिंथेसिस हो, चाहे वो रेस्पिरेशन हो, चाहे वो प्लांट्स में हो या एनिमल में रेस्पिरेशन की प्रोसेस, ये सारी एक दूसरे से इंटरकनेक्टेड होती है, एक दूसरे पे डिपेंड होती है। तो हम वही देखना चाह रहे थे। तो ये ENERGY CONSUMPTION का आज का।